bitcoin का प्राइस दोस्तों कल के लेवल से 9% तक नीचे आ गया है और अभी लास्ट वीक में ही bitcoin के प्राइस में एक अच्छी रिकवरी देखने को मिल रही थी। 18,500 के लेवल से btc ने एक ही दिन में 10% तक का जंप दिखाया था, बट कल जैसे ही यूएस ने सीपीआई नंबर रिलीज किए उसके बाद कुछ ही मिनट्स में bitcoin के प्राइस में 5% तक की गिरावट आई। bitcoin में गिरावट के साथ साथ ओल्ड कॉइन में भी हमें अच्छी खासी डंपिंग देखने को मिल रही है। ऑलमोस्ट सभी कॉइन इस टाइम रेड में ट्रेड कर रहे हैं। इसके अलावा जो फियर एंड ग्रीड इंडेक्स है वो भी 34 के लेवल से 27 के लेवल पर आ गया है। बट अच्छी बात यह है कि bitcoin ने अभी तक 20,000 के लेवल को होल्ड करके रखा हुआ है। अब bitcoin में नेक्स्ट मूव क्या हो सकता है, bitcoin के लिए next support and resistance level कौन से होंगे और आपको अब क्या पोजीशन मार्केट में बनानी चाहिए, इसके बारे में आज की वीडियो में हम बात करेंगे। Welcome to our channel Crypto Minders. अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। bitcoin के प्राइस में दोस्तों कल इवनिंग से ही हमें 5% की तेज गिरावट देखने को मिली थी, जिसके पीछे का रीजन था यूएस सीपीआई नंबर्स, जो एक्सपेक्टेड था कि 8.1% के अराउंड होंगे, बट सीपीआई नंबर आए दोस्तों 8.3, जो एस्टिमेटेड नंबर से भी ज़्यादा था। इतने बुरे नंबर का इफेक्ट यूएस की शेयर मार्केट में भी देखने को मिला और साथ में cryptocurrency पर भी। bitcoin के चार्ट पर आप देख सकते हैं जैसे ही सीपीआई नंबर रिलीज किए गए bitcoin के प्राइस में 1000 पॉइंट की गिरावट देखने को मिली। एक टाइम पर ऐसा लग रहा था कि bitcoin का प्राइस 25,000 की तरफ मूव करने वाला है, बट राइट now scenario बिल्कुल अपोजिट दिख रहा है। bitcoin के प्राइस ने अभी तो किसी तरह से 20,000 के साइकोलॉजिकल सपोर्ट लेवल को होल्ड करके रखा हुआ है और अभी bitcoin का प्राइस ट्रेड कर रहा है दोस्तों 20,300 डॉलर के अराउंड। अब बात करते हैं दोस्तों bitcoin में नेक्स्ट मूव क्या हो सकता है। bitcoin में इतनी गिरावट के बाद हमें थोड़ा बाउंस बैक देखने को मिल सकता है 21,000 के लेवल तक का। अगर आप लॉस में हैं तो वो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी अपनी पोजीशन को सेल करने की, क्योंकि नेक्स्ट वीक फेड की मीटिंग होने वाली है जिसमें फिर से हमें रेट हाइक देखने को मिलेगा, जो और ज़्यादा प्रेशर क्रिएट कर सकता है मार्केट्स में। इसलिए दोस्तों मार्केट से दूर रहने में ही हम सबका फायदा है जब तक bitcoin का प्राइस 25,000 के लेवल को ब्रेक नहीं करता। अब बात करते हैं दोस्तों bitcoin के लिए next support and resistance level क्या होंगे। bitcoin के लिए जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है दोस्तों वो 22,000 के अराउंड होगा। ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है bitcoin के लिए, क्योंकि 50 डे मूविंग एवरेज और 100 डे मूविंग एवरेज दोनों ही 22,000 के अराउंड है। इसे ब्रेक करना bitcoin के लिए मुश्किल होने वाला है। bitcoin के सपोर्ट लेवल की बात करें तो दोस्तों 18,500 bitcoin के लिए एक मेजर सपोर्ट एरिया है, जहां से bitcoin ने लास्ट टू टाइम से बाउंस बैक भी दिखाया है। वैसे तो 20,000 का जो लेवल है वो bitcoin के लिए सपोर्ट ही है, बट जिस तरह से bitcoin नीचे गिरता जा रहा है उसे देखकर लग रहा है कि bitcoin जल्दी 20,000 के लेवल को ब्रेक करके उसके नीचे ट्रेड करना स्टार्ट कर देगा। bitcoin के चार्ट को देखें तो दोस्तों इस टाइम हमें मार्केट से थोड़ी दूरी बना लेनी चाहिए, क्योंकि मार्केट में वोलेटिलिटी और सडन मूव देखने को मिल रहे हैं। रिसेंटली हमें 10% का अपसाइड मूव देखने को मिला और कल फिर से हमें पाँच परसेंट का डाउन साइड मूव देखने को मिला है। इसलिए मार्केट से एग्जिट करना सबसे बेस्ट स्ट्रेटजी होगी और मार्केट को वॉच करिए जब तक कुछ स्टेबल मूव हमें bitcoin में देखने को ना मिले। ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो। आई होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इसलिए वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। एंड लास्ट, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, जय हिंद।